Hello friends, very very good evening everyone. स्वागत है आप सभी लोग का Adda247 के हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है सिद्धार्थ और मैं स्वागत करता हूं दोस्तों आप सभी लोग का शाम के चार बजे कंप्लीट बैंकिंग फाउंडेशन क्लास में दोस्तों, जहां पे आज हम लोग डिस्काउंट की शुरुआत करने वाले हैं और ज़बरदस्त ट्रिक्स के साथ में मैं आप लोग को डिस्काउंट यहाँ पे पढ़ाने वाला हूँ, right. So very very good evening everyone. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी लोग को मेरी वॉइस क्लियर होगी और आप सब लोग बिल्कुल तैयार होंगे इस पर्टिकुलर सेशन में ज़बरदस्त तरीके से परफॉर्म करने के लिए, बिकॉज दोस्तों आज हम लोग यहाँ पे डिस्काउंट पढ़ेंगे। प्रॉफिट लॉस को हमने कई हद तक पढ़ा है और दोस्तों अब प्रॉफिट लॉस का दूसरा पार्ट मतलब डिस्काउंट, क्योंकि डिस्काउंट का जो कंसेप्ट है वो प्रॉफिट लॉस से ही रिलेटेड है। मतलब अगर आपने प्रॉफिट लॉस को अच्छे से पढ़ रखा है तो डिस्काउंट आपका ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा, है ना। तो उसी को कंटिन्यू करेंगे हम लोग यहाँ पे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल रेडी होंगे परफॉर्म करने के लिए। तो प्लीज़ एक छोटी सी गुजारिश रहेगी आप सभी लोगों से कि प्लीज़ पर्टिकुलर सेशन की लिंक को शेयर करना स्टार्ट करें मैक्सिमम, जहां कहीं भी आप लोग रीच हो, व्हाट्सएप हो, टेलीग्राम हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, जहां कहीं भी इस पर्टिकुलर सेशन की लिंक को शेयर कर सकते हैं। प्लीज़ एक बार इस पर्टिकुलर सेशन की लिंक को कॉपी कीजिएगा और शेयर करना स्टार्ट कीजिए मैक्सिमम, है ना। और फिर माहौल बनाते हैं यहाँ पे, है ना। Good evening, good evening, good evening. अच्छा, वैष्णो माता रानी कह रही सर इनका बर्थडे आज, तो भाई सबसे पहले तो इनको सबसे इनकी जन्मदिन जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं, हैप्पी बर्थडे भाई, है ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, शुरुआत करते हैं। जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं आप सभी लोगों से केवल एक छोटी सी मेरी दरख्वास्त रहेगी कि यहाँ पे जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी क्लास का नोटिफिकेशन जो है ना वो ऑन टाइम मिल सके। मतलब आपको किसी भी चीज़ का वेट ना करना पड़े या फिर आपको कोई भी चीज़ ढूंढने की ज़रूरत ना करनी पड़े, आपको तुरंत जो है वो मिल जाए, तुरंत ऑन द स्पॉट जो है वो आपको मिल जाए। तो मैं बोलूँगा कि सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास हमारी सारी क्लासेस का नोटिफिकेशन जो है वो ऑन टाइम पहुँच सके और अपने प्रिपरेशन को आप अच्छे से कर सके, कंटिन्यू कर सके बिना किसी रोक टोक के, है ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मूव ऑन करते हैं। तो बेसिकली दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता दें कि ये बैच हमारा एस बी आई पी ओ का आज शुरू हो चुका है और दोस्तों ये हमारा है I B P S clerk pre plus mains का बैच जो कि स्टार्ट होने वाला है नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर से। तो मैं बोलूंगा कि भाई उन्नीस अक्टूबर से बैच स्टार्ट होगा तो आप इसको जरूर ज्वाइन करें। कोड लगा लीजिएगा वाई वन सेवन सिक्स, ये क्लर्क का प्री प्लस मेंस बैच है। इसमें बहुत कुछ होने वाला है खास, मतलब आपको बता दूं कि इस क्लर्क प्री प्लस मेंस के बैच में बहुत कुछ हम करने वाले हैं जो कि मतलब, मतलब मज़ेदारी है, है ना। मतलब काफ़ी मज़ा आएगा आप सभी लोगों को, बिकॉज इसमें काफ़ी ज़्यादा इनपुट्स डाले गए हैं। मैंने अपने आप काफ़ी सारे इनपुट्स डाले हैं इसमें जो आपको अच्छा लगेगा, मतलब जिससे पढ़ के आपको मज़ा आने वाला है। बिकॉज यहाँ पे अर्थमेटिक को एक अलग लेवल पे मैं ले जाने वाला हूँ। अगर डीआई की बात करें, बहुत ज़बरदस्त डीआई का डिस्कशन होगा। स्पीड Maths तो मतलब मैं स्पीड Maths को भी पढ़ाऊंगा टॉपिक वाइज, मतलब बाइफर्गेशन करूंगा, सिंप्लीफिकेशन का कि ये टाइप अगर आएगा तो ये करना है, ये टाइप आएगा तो ये करना है, इस तरह से मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ यहाँ पे। तो मैं बोलूंगा जरूर ज्वाइन करो ये बैच को। IBPS clerk pre plus mains का कंप्लीट बैच है। कोड लगाइएगा Y one seven six and this code will give you maximum discount. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बाकी बुक्स वगैरह पे भी डिस्काउंट अवेलेबल है, है ना। Y one seven six S code का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बुक्स पे डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको ace quant, ace reasoning, ace English का कॉम्बो है, ये आपका पजल डीआई का है और ये सुप्रीम बुक है। ये कंप्लीट बुक्स हैं, कंप्लीट कंप्लीट बुक्स हैं, जिनको आप एक बार पढ़ेंगे तो शायद मेरे ख्याल से आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा, आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगा रिगार्डिंग बुक्स। आगे टेस्ट सीरीज वगैरह भी आपको अवेलेबल है, आप कोड इस्तेमाल कर सकते हैं वाई वन सेवन सिक्स, तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी बेस्ट तो बैंक, बैंक महापैक है, बिकॉज बैंक महापैक में आपको सब कुछ मिलेगा, test series, live class, video class, recorded class, सब कुछ। तो बेटर है कि आप बैंक महापैक में ही इनरोल करें, बेटर है कि बैंक महापैक में ही आप इनरोल करें। आगे बढ़ते हैं, आज हम लोग का दोस्तों डे नंबर 26 है और अगर बात करें स्टडी प्लान के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें यहाँ पे, तो हमने अभी तक क्या क्या कर दिया है हम देखें, यहाँ तक हमने आज डिस्कस करेंगे, मतलब डिस्काउंट आज पढ़ेंगे और प्रीलिम्स लेवल के डिस्काउंट को आज हम लोग खत्म करेंगे दोस्तों। और बाकी कल से हम लोग सीरीज की शुरुआत करेंगे, सीरीज शुरुआत होगी यहां से, क्योंकि 25-26 क्लास आपकी हो चुकी है। कल हम लोग सीरीज की शुरुआत करेंगे, राइट। कल जो है दोस्तों हम लोग सीरीज की शुरुआत करेंगे, है ना, ठीक है भाई। तो सीरीज कल से शुरू होगी, ध्यान रखना है, टुमारो ऑनवर्ड्स हम लोग सीरीज शुरू करेंगे। आज डिस्काउंट खत्म करते हैं। तो आगे ये पूरा कंप्लीट स्टडी प्लान है, इसके अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। और प्लेलिस्ट बनी हुई है, शून्य से शिखर की प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जरूर से जरूर से जरूर देखें। कंप्लीट बैंकिंग कोर्स की प्लेलिस्ट है, मतलब वही है, कंप्लीट बैंकिंग कोर्स की प्लेलिस्ट बनी हुई है। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप प्लेलिस्ट के सारे चैप्टर को देखो एक बार, और मैं ये गारंटी बोल सकता हूँ कि अगर आपने सारे चैप्टर देख लिए तो फिर प्रीलिम्स की तो मैथ आपकी यू बनेगी, कंफर्म है, ठीक है। कंफर्म बता रहा हूं आप लोगों को कि ये आप लिख के रख लो कि अगर आपने कंप्लीट बैंकिंग कोर्स की जो भी मैंने 25-26 वीडियो किए हैं और आपने उन सबको देख लिया तो यकीन मानो आपके maths का डाउट ही खत्म हो जाएगा, मतलब सब दिक्कत खत्म, सब टेंशन खत्म, है ना। चलो ठीक है, <clears throat> चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। फिर डिस्काउंट की बात करें, जैसे कि मैं आप लोगों से एक बात करूंगा, डिस्काउंट का मतलब क्या है यार, मतलब फॉर एग्जाम्पल DISCOUNT का मतलब कुछ कम करके जब हम कुछ सामान खरीदते हैं, हम जानते हैं जनरली दुकान, दुकान, दुकानदार पे जाते हैं, हमें कुछ सामान पसंद आया, हम दुकान पे गए, है ना, पर वो स्लिप देख के लगता है कि यार ये मेरे पास इतने पैसे नहीं, तो फिर दुकानदार से रिक्वेस्ट करते हैं, हाथ जोड़ते हैं, उसके आगे अपना गंदी सी शक्ल बनाते हैं ताकि वो DISCOUNT दे दे, तो वो हमें देख के सोचता है अच्छा ठीक है ये लड़का ऐसा है तो उसको DISCOUNT दे देते हैं, तो आपको DISCOUNT मिल जाता है। मतलब यहाँ पे कुछ चीज़ होती है वो समझना पड़ेगा। जैसे कि सीपी का मतलब कॉस्ट प्राइस हमने पढ़ा और सेलिंग प्राइस होता है, फिर सिमिलरली यहाँ पे क्या होता है एमआरपी मतलब मार्क प्राइस। इसको हम लोग कभी कभार क्या बोलते हैं, मार्क प्राइस भी बोलते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं एमआरपी। तो जनरली अगर बात करो, <clears throat> हाँ कंसेप्ट तो ऑलमोस्ट सेम ही रहते हैं यार हर जगह के। चलो समझो भाई, एक बात समझ लो, मैं बताने वाला हूँ, जरा समझ लो इसको, है ना, बाकी बातें बाद में कर लेंगे। मैं तुम लोग के कमेंट देख रहा हूँ, जरा फोकस करो यहाँ पे जो मैं पढ़ाने वाला हूँ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लो कि डिमांड आई तुम्हारी बाबू ने तुमसे बोला कि बाबू चॉकलेट खानी है। भाई आपसे बोला आपके बाबू ने कि बाबू चॉकलेट खानी है, तो आप गए बढ़िया जेब में हाथ डाल के कॉलर ऊपर करके चश्मा पहन के काला वाला कि भाई चॉकलेट बाबू ने डिमांड की, आज हम चॉकलेट देंगे बाबू को। तो जैसी ही दुकान के अंदर घुसे और देखा चॉकलेट यहाँ पे रखी हुई थी इस तरह से बड़ी सी चॉकलेट, उस पर टैग लगा हुआ था कितने रुपए का, एक हजार रुपए का टैग लगा हुआ था। ठीक है भाई, बाबू ने बोला आपसे कि बाबू चॉकलेट खानी है, भैया यहाँ पे टशन में बना के कॉलर ऊपर करके काला चश्मा पहन के चले गए, निकल लिए घर से बाहर चॉकलेट लेने के लिए। चॉकलेट की शॉप पे गए, देखा चॉकलेट एक हजार रुपए की, बट भैया के पास केवल आठ सौ रुपए है। भैया के पास केवल आठ सौ रुपए थे और चॉकलेट थी एक हजार रुपए की। तो दुकानदार के पास गए और रोने लगे कि भाई ये DISCOUNT दे दो, DISCOUNT दे दो, DISCOUNT दे दो, हमें चॉकलेट लेनी है, बाबू को चॉकलेट खिलानी है। तो दुकानदार ने तुमको देखा, शक्ल वकल देखी, बोला ठीक लग रहे हो, तो उसने दुकानदार ने आपको दस परसेंट का DISCOUNT दिया। तो जैसे ही दस परसेंट का DISCOUNT दिया, मतलब सौ रुपए का DISCOUNT दिया, तो कितना हो गया, नौ सौ हो गया। भाई जैसे ही दस परसेंट का DISCOUNT दिया, मतलब सौ का DISCOUNT दिया, नौ सौ। और जैसे ही दुकानदार ने आपसे बोला कि भाई नौ सौ रुपए दे दो और ये चॉकलेट ले लो, जैसे ही आपने सुना नौ सौ रुपए के बारे में, जमीन पे लेट गए वहीं पे दुकान पे, दुकान के बाहर जो होता ना काउंटर के बाद जमीन, वहीं पे लेट गए, दुकान के बाहर काउंटर के पास में लेट गए वहीं पे। दुकानदार ने बोला अरे भैया क्या हुआ, भैया क्या हुआ, तो बोले कि और DISCOUNT दे दो। तो फिर दुकानदार ने बोला ठीक है ठीक है भाई खड़े हो जाओ, तुमको मैं DISCOUNT दे रहा हूँ। तो दुकानदार ने फिर अपना कुछ कैलकुलेशन किया, तो यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का DISCOUNT दिया। जब ट्वेंटी परसेंट का DISCOUNT दिया यहाँ पे, तो एक सौ अस्सी रुपए का DISCOUNT दे दिया। तो बोला कि ठीक है फाइनली सात सौ बीस रुपए लाओ और चॉकलेट ले जाओ। तो आपको दिया सात सौ बीस रुपए आपने दिया।
है ना। 800 थे आपके पास, आपने 720 रुपए दिए दुकानदार को और आप चॉकलेट ले गए। मतलब कहने का है दुकानदार ने वो आपको चॉकलेट बेची 720 रुपए की, बट दुकानदार वाज नॉट पागल, दुकानदार को अभी भी कुछ ना कुछ प्रॉफिट हो रहा होगा तभी उसने वो चॉकलेट आपको दी। तो दुकानदार को मान के चलो कि अगर 720 का बेचा और दुकानदार ने जब ये कैलकुलेट किया तो उसको प्रॉफिट हुआ 120 का, तो 720 जो मेरी सेलिंग प्राइस थी उसमें 120 का प्रॉफिट अगर हो रहा था दुकानदार को, तो मतलब जो कॉस्ट प्राइस रहेगी वो रहेगी मेरी कितनी, 600। तो ये कंसेप्ट निकल के आया कि कॉस्ट प्राइस मेरी 600 थी, एमआरपी मेरी कितनी थी, 1000 थी, 720 का मैंने बेचा तो मुझे 120 का प्रॉफिट हुआ और मैंने डिस्काउंट दिया यहाँ पे कितने का, 100 और 180, मतलब मैंने 280 का डिस्काउंट दिया। मतलब दोस्तों यहाँ पे लगातार दो डिस्काउंट दिए, तो डिस्काउंट देने के बाद जो मिलता है वो होता है आपका सेलिंग प्राइस, और सेलिंग प्राइस में जब प्रॉफिट मैं निकालूंगा तो मुझे मिलेगा कॉस्ट प्राइस। तो दो लगातार डिस्काउंट दिए, तो अगर मैं देखूं यहाँ पे डिस्काउंट कितने का मिला, यहाँ पे 180 का डिस्काउंट मिला और 100 का डिस्काउंट मिला, तो कुल मिला के 280 का डिस्काउंट मिला 1000 पे, इंटू 100 से मल्टीप्लाई, कैंसिल कैंसिल कैंसिल, तो यहाँ हो जाएगा 28 परसेंटेज। बोलो क्लियर? तो यहाँ पे आपने देखा कि मैंने आप लोग को दो लगातार डिस्काउंट दिया 10% और 20% का, तो मुझे कुल मिला के 28% का डिस्काउंट मिला, है ना। तो ये यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं सबसे पहले इक्विवेलेंट डिस्काउंट की। हम लोग बात करेंगे क्या, इक्विवेलेंट डिस्काउंट। जैसे कि आपने देखा कि भाई मैंने दो लगातार डिस्काउंट दिए 10% और 20%, तो आपको इसका डिस्काउंट कितना मिला, 28%। आखिर आया तो आया कैसे? तो इक्विवेलेंट डिस्काउंट निकालने के लिए हम लोग लगाते हैं सक्सेसिव का फॉर्मूला। सक्सेसिव क्या होता है ध्यान रखना, माइनस का P1 माइनस का P2 प्लस का P1 into P2 by hundred. This is the formula for successive. ठीक है, तो अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि जैसे कि 10% का डिस्काउंट और 20% का डिस्काउंट दिया, तो कुल मिला के कितना डिस्काउंट दिया जल्दी बताओ फटाफट से। अगर मैं 10% का डिस्काउंट और 20% का डिस्काउंट दूं तो कितना डिस्काउंट दिया फटाफट से बताओ। 10% और 20% का दो लगातार डिस्काउंट दिया तो कितना डिस्काउंट दिया मैंने, माइनस का 10 माइनस का 20 प्लस का 10 इंटू बीस बाई सौ, माइनस का 30 प्लस का 2 माइनस का 28% का डिस्काउंट। ठीक है, is this clear to all? ठीक है भाई, चलिए मैंने आपसे बोला कि मैंने आपको दो लगातार डिस्काउंट दिए 10 और 10% का, तो फटाफट से बताओ कि कितने परसेंट का डिस्काउंट मिला।
दस परसेंट और दस परसेंट के दो लगातार डिस्काउंट दिए तो कुल कितना डिस्काउंट मिला? माइनस का दस, माइनस का दस, प्लस का दस इंटू दस upon hundred. Cancel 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 cancel, minus का बीस प्लस का एक मतलब माइनस का उन्नीस परसेंट का डिस्काउंट। ये माइनस का मतलब है ये डिस्काउंट है। मैंने बोला आप लोगों से कि 20% प्लस 30% का डिस्काउंट बताओ कितना होगा, तो जल्दी फटाफट से कमेंट बॉक्स में बनाओ, जल्दी फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताओ कि 20% और 30% का इक्विवेलेंट डिस्काउंट कितना बनेगा। Minus twenty minus thirty plus twenty into thirty by hundred, cancel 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 cancel, minus का फिफ्टी प्लस का सिक्स, माइनस का फोर्टी फोर परसेंट डिस्काउंट। क्लियर है? चलो तो कुछ सवाल दिए जाए, कुछ सवाल करते हैं और फिर इस पे बहुत सारे सवालों का डिस्कशन करते हैं, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों आपके सामने पहला सवाल है, तो मतलब आसानी है, फटाफट से बना दो, इसमें टाइमर क्या दूंगा मैं, बनाओ फटाफट से। Equivalent discount of the successive discount of 20% and 10%, 20% और 10% का अगर मैंने डिस्काउंट दिया तो कुल कितना डिस्काउंट आपको मिलेगा? फास्ट। तो माइनस का 20 माइनस का 10 प्लस का 20 इंटू टेन बाई हंड्रेड, तो माइनस का 30 प्लस का 2 मतलब माइनस का 22, तो अभी निकाल रखा भी था आप लोगों ने, तो 28% का डिस्काउंट आ गया ऑप्शन नंबर सी। बहुत सिंपल था ये तो बना रखा था, बट थोड़ा सा इसको छेड़ते हैं और ये है आपके सामने, बनाइएगा। सर ये बैच आईबीपीएस क्लर्क के लिए सफिशिएंट है। कौन से बैच की बात कर रहे हैं आप? आईबीपीएस क्लर्क का ना? हाँ सफिशिएंट है। What is the equivalent discount of successive discount of 25%, 20% and 15? देखो यहाँ पे तीन लगातार डिस्काउंट दिए हैं, तो अब यहाँ पे क्या करोगे, 25% प्लस 20% और 15%, तो ये ऐसा मत बना देना कि फॉर्मूला बना दिया आप लोगों ने, फॉर्मूला बना दिया मतलब माइनस का P1 माइनस का P2 माइनस का P3 है ना, प्लस फिर P1 into P2 into P3 दो थे तो सौ, तीन थे तो यहाँ पे एक हज़ार, ये मत बना देना, है ना, क्योंकि मैंने देखा है बच्चे डायरेक्टली बना देते हैं कि सर दो में दो, दो में सौ था और तीन में हो जाएगा तीन हज़ार, तो ये बना दिया, मतलब तीन में हो जाएगा तीन जीरो, तो ये बना दिया अपने आप ही। तो इस तरह की गलती मत करना, आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी, don't do such silly mistake, है ना। तो कैसे करोगे इसको, कैसे करोगे इसको? तो सबसे पहले आपको इन दो को कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो माइनस का 25 प्लस माइनस का 20 प्लस का 25 इंटू ट्वेंटी बाई हंड्रेड। तो यहाँ पे अगर ओके, तो अभी आप लोग को मेरी वॉइस क्लियर है बताना जरा कमेंट बॉक्स में, हाँ या ना, ठीक है। वो बीच में रुक गया था थोड़ा सा, चलो। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले माइनस पहले दो का लगाया, माइनस का 25 माइनस का 20, फिर यहाँ हो जाएगा 100। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा तो 20 से कितनी बार जाएगा पाँच बार, फिर पाँच से कितनी बार जाएगा पाँच बार। तो यहाँ पे देखो कितना हो जाएगा, माइनस का 45 प्लस का 5 मतलब माइनस का 40, भाई माइनस का 25 माइनस का 20 माइनस का 45 प्लस का 5 मतलब माइनस का 40, माइनस का 40 से अब इसको निकालेंगे माइनस का 15 प्लस का 40 इंटू फिफ्टीन बाई हंड्रेड, ठीक है। तो कैंसिल कैंसिल, दो से कितनी बार, दो बार, यहाँ पे पाँच और यहाँ पे जाएगा तीन बार, तो यहाँ हो जाएगा माइनस का 55 और प्लस का 6, तो माइनस का 49% आ जाएगा, बोलो हाँ या ना। तो यहाँ पे इसका आंसर कितना आया, 49% आया, बोलो यस और नो। ऐसे कितने लोगों ने बताया था, मतलब ऐसे कितने लोगों ने किया, I want to know from everyone कि आंसर आया कि नहीं आया। देखो ये तरीका एक हो गया है, कर सकते हो इसको, एक तरीका ये है। बट अगर मान लो कि थोड़े से ऐसे आ जाते हैं आपके सामने फ्रैक्शंस जिनको आप नहीं कैलकुलेट कर सकते हो फॉर्मूले में पुट करके, जैसे कि ये आ गया। अब भाई यहां पे आप नहीं जाके भी आप यहां पे फॉर्मूला नहीं लगा सकते, तो अब क्या करेंगे, ठीक है। अगर मैं देखूं यहाँ पे what is the equivalent discount for the successive discount of 12.5, 11.9, 10% and 9.1 by 11%, ठीक है। अच्छा इसकी हिंदी, हिंदी शायद मिस हो गई है, वही पुरानी वाली आ गई हिंदी। तो यहां पे आप फॉर्मूला नहीं लगा सकते यार, you can not go with the formula. तो यहां पे आप फॉर्मूला नहीं लगा सकते बट सक्सेसिव लगा सकते हैं ना। तो सक्सेसिव को रेशियो कंसेप्ट से लगाते हैं। अगर मैं बात करूं 12.5 का तो इसका मतलब होता है वन बाई एट, अगर मैं इसकी बात करूं तो मतलब होता है वन बाई नाइन, इसका मतलब होता है वन बाई टेन और इसका मतलब होता है मेरा वन बाई इलेवन होता है, बताओ हाँ या ना। फ्रैक्शन वैल्यू मैंने कहा था हर जगह इस्तेमाल आएगी और मैंने चार्ट लगातार दे रहा हूं, मैं <coughs> हर क्लासेस में मैं दे रहा हूं चार्ट, तो प्लीज इस चार्ट को जरूर फॉलो करो आप, इस चार्ट को जरूर मतलब अपने जहन में रख लो। तो 12.5 का मतलब वन बाई एट, इलेवन कंप्लीट वन बाई नाइन का मतलब वन बाई नाइन, टेन परसेंट का मतलब वन बाई टेन और इसका मतलब वन बाई इलेवन। तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो 8 पर एक डिस्काउंट मैंने दिया, अगर मैं 8 पे एक डिस्काउंट दिया 7 हो गया, 9 पे एक डिस्काउंट दिया 8 हो गया, 10 पर एक डिस्काउंट दिया 9 हो गया और 11 पे एक डिस्काउंट दिया तो 10 हो गया, ठीक है भाई।
दस से दस कैंसिल, नौ से नौ कैंसिल, आठ से आठ कैंसिल, तो ग्यारह से कितना हो गया सात, मतलब ग्यारह से हो गया सात, मतलब यहाँ पे चार का डिस्काउंट दिया किस पे, ग्यारह पे, इंटू हंड्रेड, ठीक है, बताओ हाँ या ना। तो उसको सॉल्व करोगे जब आप लोग यहाँ पे तो कितना आएगा, thirty six point three six आएगा। तरीका अच्छा था ये, बताओ हाँ या ना। तो आप इस तरह से करेंगे, मतलब जब, क्योंकि यहाँ पे आप देखो यार, आप फॉर्मूला नहीं पुट कर सकते यहाँ पे, और हर जगह फॉर्मूला पुट करना इंप्लीमेंट होता भी नहीं है, तो आप ऐसे करें, ठीक है, ऐसे करो, thirty six point thirty six percentage है, आसान। चलो आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ा सा और बनाते हैं, बनाइए। हाँ देखो भाई शुभम सर भी यहाँ पे आ गए मैथ पढ़ने के लिए हैं। चलो शुभम सर भी हैं और उनकी क्लास होगी छः बजे, तो पजल पढ़ा रहे हैं वो, तो पजल में ज्वाइन कीजिएगा आप हर हाल में शाम को छः बजे, है ना। अब देखो ये देखो, what amount to be paid for a clock of rupees बारह सौ after getting a successive discount of fifteen percent and twenty percent. तो देखो आप कैसे बनाओगे इसको, तीन तरीके हैं बनाने के, बहुत सिंपल है। एक तो नॉर्मल तरीका है कि बारह सौ था भाई, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देंगे अगर हम लोग यहाँ पे, तो एक सौ अस्सी रुपए का डिस्काउंट दिया। भाई अगर बारह सौ पे मैंने पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया, मतलब मैं एक सौ अस्सी रुपए का डिस्काउंट दूँगा, तो मैं एक सौ अस्सी का डिस्काउंट दिया यहाँ पे तो हो गया एक हज़ार बीस। उसके बाद मैंने बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, मतलब दो सौ चार रुपए का डिस्काउंट दिया, बिकॉज बीस परसेंट दो सौ चार, अगर मैं दो सौ चार का डिस्काउंट दूँगा तो यहाँ आएगा छः, यहाँ पे आएगा एक, यहाँ पे कितना आएगा आप लोग का नौ में से, ठीक है, यहाँ आएगा आठ। तो एक तरीका तो सिंपल हो गया आठ सौ सोलह, कोई लोड ही नहीं है भाई। बारह सौ पे मैंने पहले पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया, उसके बाद जो भी आया उस पर मैंने बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, कॉल कर लिया, आ गया। या फिर आप कर सकते हो क्या, बारह सौ था, आपने डिस्काउंट दिया फिफ्टीन परसेंट का, तो भाई एट्टी फाइव बाई हंड्रेड का बेचोगे। उसके बाद डिस्काउंट दिया ट्वेंटी परसेंट का, मतलब एट्टी बाई हंड्रेड मतलब फोर बाई फाइव का बेचना है, तो ये भी कर सकते हो। जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे कितनी बार, सेवनटीन बार, तो फोर्टी एट इंटू सेवनटीन करोगे तो तब भी आपका एट वन सिक्स आ जाएगा। तो तरीके आर लॉट्स ऑफ, डिपेंड करता है कि आपको क्या उठाना है।
देखा, तरीके आर लॉट ऑफ, डिपेंड करता है कि आपको क्या उठाना है। बस सक्सेसिव से भी कर सकते हो, मतलब you can do successive also. मतलब एक तरीका देखो ये हुआ, एक तरीका देखो ये हुआ, एक तरीका सक्सेसिव रेशियो 15% का फ्रैक्शन वैल्यू 3/20, 20 पर 3 डिस्काउंट 17 का बेचा, 20 का मतलब 1/5, 5 पर एक डिस्काउंट 4 का बेचा, तो 4 से यहाँ पे कितनी बार, 25 बार, मतलब 5 बार सॉरी, तो यहाँ पे कितना आएगा 25 और यहाँ आएगा 17, तो बस बात खत्म। 25 1200 जो है वो 25 के बराबर है, तो 17 की वैल्यू बताऊंगा, तो वही आ रहा है ना कुल मिला के घुमा फिरा के। 4 बार हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा 48, यहाँ हो जाएगा 17, कट्टम किट्टा करोगे तो आएगा 816, है ना। तो तीन तरीके बता दिए, पूरा पोस्टमार्टम कर दिया है ना। अगला सवाल बनाओ उसको। A shopkeeper gives an additional discount of 5% after giving a discount of 20% when bills is paid in cash. If 684 has been paid in cash for a toy, then find the mark price. अब देखो सिंपल सी बात है, दो लगातार डिस्काउंट मिले, 5% का एडिशनल डिस्काउंट, बाकी 20% का डिस्काउंट तो मिला ही मिला है ना। तो भाई आप तरीके आपके पास हैं भाई, 5% का डिस्काउंट एडिशनल मिला, 20% का मतलब सक्सेसिव कर लो 1/5, तो 5 पर एक डिस्काउंट 4, 5 भाई 20 का मतलब होता है 1/5, 5 पर एक डिस्काउंट 4, बाकी 5% का मतलब होता है 1/20, तो 20 पे एक डिस्काउंट मतलब हो जाएगा कितना 19, तो 4 से कितनी बार जाएगा 5 बार, तो यहाँ आ जाएगा 25, यहाँ आ जाएगा 19, तो यही जो है वो 684 के बराबर है। तो 25 की वैल्यू बतानी है, बोलो हाँ या ना। कर सकते हैं ऐसे बताओ, यस और नो कर सकते हैं ऐसे बताओ। कितने लोगों ने ऐसे किया फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताओ कि हाँ सर मेरी तो अप्रोच यही थी, है ना। तो 25 से या 19 से कितनी बार जाएगा 3 बार, और फिर यहाँ पे कितनी बार जाएगा आप लोग का आ, 6 बार जाएगा, और 25 को 26 से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे 25 को 36 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा आप लोग का 900।
है ना। एक तरीका तो भाई ये है, बाकी आप एक लाइन में बना सकते हैं। भाई 684 है, डिस्काउंट दिया 20% का मतलब ये होगा 80 के बराबर 100 की वैल्यू। अगला डिस्काउंट दिया 5% का मतलब ये 95 के वैल्यू 100 की वैल्यू निकाल लो। कैंसिल कैंसिल, 8 से कितनी बार जाएगा आप लोग का, 125 बार जाएगा, 5 से कितनी बार 25 बार, फिर 19 बार, 19 से कितनी बार 3 बार और 36 बार, तो 36 को 25 से मल्टीप्लाई कर देना 900। ठीक है। अच्छा आप ऐसे कर सकते हो, वरना आप डायरेक्टली निकाल लो पहले, माइनस का 20 माइनस का 5 प्लस का 20 इंटू पाँच बाई हंड्रेड, ऐसे भी कर सकते हो। कट्टम किट्टा ये पूरा पूरा चला गया, तो माइनस का 20 माइनस का 5 25 और एक चौ-, चौबीस, तो 24 का डिस्काउंट दिया मतलब 76 का बेचेगा, तो 684 जो होगा वो 76 के बराबर होगा, तो मैं 100% की वैल्यू निकालूँगा यहाँ पे, तो कितनी बार जाएगा यहाँ पे 9 बार जाएगा, तो ऐसे भी कर सकते हो। देखो लॉट्स ऑफ तरीका है, आप डिपेंड करता है कि किस लेवल तक ले जा सकते हैं आप सवाल को, ये डिपेंड करेगा आपके ऊपर कि आप किस लेवल तक सवाल तक ले जाते हैं, मतलब आप एक सवाल को किस लेवल तक घुस के पढ़ रहे हैं, जितना थोरली पढ़ेंगे ना उतना शानदार तरीके से ले जाएँगे आप। देखो मैं इसलिए बहुत इत्मीनान से सब कुछ दुनिया के सारे दुख को भूल के पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे इस समय, कोई टेंशन नहीं है, कोई टाइम लिमिट नहीं है, आराम से पढ़ाना है, जितना भी पढ़ा पाए, जितना भी, जितने तरीके से पढ़ा सकते हैं, जितने तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं वो सब सॉल्व कर रहे हैं। सही बता रहे हैं, दुनिया के सारे टेंशन भूल के पढ़ा रहे हैं इस समय, इसलिए काफी ज्यादा पोस्टमार्टम करके दिखा भी रहे हैं तुम लोग। अगला बनाइए। अब देखो यहाँ पे क्या बोला, two types of discount is applied to a bill for rupees 10,000, a discount of 40% and two successive discount of 36 and 4%, then find the difference of the both discount. देखो एक डिस्काउंट 40% का है ही है आप लोग का, बाकी इसके अलावा आपको दो लगातार डिस्काउंट मिले 36 और 4% का, तो डिफरेंस कितना रहेगा इस डिस्काउंट में? तो भाई एक डिस्काउंट तो 40% का है, अगला मैं डिस्काउंट निकालूं तो माइनस का 36 माइनस का 4 प्लस का 36 इंटू फोर बाई हंड्रेड, तो माइनस का 40 हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे 36 को 4 से मल्टीप्लाई, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, ठीक है, और फोर थ्री ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, तो प्लस यहाँ हो जाएगा 1.44, है ना। तो ये परसेंटेज में ही है पूरा कंप्लीट। तो अगर मैं इसको देखूं यहाँ पे तो 40% का ये है और ये है माइनस का 40 और प्लस का 1.44, तो जो डिफरेंस आएगा गुरु वो कितना आएगा, 1.44 ही का तो आएगा। तो 1.44 परसेंटेज ऑफ कितना, 10,000, 144। भाई मैं क्यों ऐड करूं पूरा, भाई क्यों जबरदस्ती है क्या? अल्टीमेटली आपको डिफरेंस निकालना है, अल्टीमेटली आपको डिफरेंस निकालना है तो डिफरेंस निकाल लो भाई। ये बड़ा होगा और ये छोटा होगा, बिकॉज डिस्काउंट का मतलब माइनस ही में तो है, तो मैं क्यों पूरा करूं। अच्छा सही बताना कितने लोग यहाँ पे हैं जिन लोगों ने इसको माइनस कर दिया था, सही बताना, दिल से बताना कितने लोग यहाँ पे हैं जिन लोगों ने माइनस कर दिया था, बिकॉज माइनस का 36% बड़ा होगा माइनस के 44% से, है ना। तो मैं डायरेक्टली डिफरेंस, मुझे डिफरेंस तो निकालना है, मैं डायरेक्टली कर लूं, मैं क्यों ही ऐड करूं बताओ। क्या आप लोगों ने ऐड किया था? ठीक है, तो समझना बस यही होता है ना, मतलब दिमाग खोल देने वाला सवाल। अगला सवाल, एक तो प्यास इतनी लगती है, पता नहीं दुनिया भर की मतलब प्यास लग जाती है इस समय। A man mark is good 20% above cost price and allows a discount of 10% on the mark price. Find the profit and loss. लल्लू लाल सवाल। 20% above मार्कअप किया तो अगर मैं सीपी को मान लेता हूं 100%, 20% अबव पे मार्कअप किया तो जो एमआरपी मेरी हो जाएगी वो यहाँ पे कितना हो जाएगा 20, मतलब 120। और डिस्काउंट दिया 10% का, तो मतलब मैं 12 का डिस्काउंट दूंगा तो बेचूंगा 108 का। 100 सीपी बेचा 108 का, तो प्रॉफिट यहाँ पे कितना हुआ, 8% का प्रॉफिट हो गया, बात खत्म। अब यहीं पे सवाल बन जाता है, बोल देगा जो प्रॉफिट कमाया वो 160 था, तो बताओ कॉस्ट प्राइस कितना।
भाई आपसे बोल देगा कि बताओ जो प्रॉफिट कमाया वो 160 था, तो बताओ कॉस्ट प्राइस कितना, तो 8 बराबर 160, 1 बराबर 20 हो जाएगा। तो सीपी निकालनी है 100% मतलब हो जाएगा 2000। आपसे बोलेगा एमपी निकालो तो 120 की वैल्यू निकाल देना। आपसे बोला सेलिंग प्राइस बताओ तो 108 की वैल्यू निकाल देना। मतलब आपसे कुछ भी पूछे आप निकाल सकते हो। यहाँ पे आपसे पूछे कॉस्ट प्राइस तो आप निकालोगे 100 की वैल्यू। भाई आपको पता है 8% की वैल्यू 160, बिकॉज प्रॉफिट जो कमाया वो 160 है और वही परसेंटेज में 8% है। 8% बराबर 160, 1 बराबर 20, तो मैं सीपी निकालूंगा 100 की वैल्यू, एमपी निकालूंगा 120 की वैल्यू, एसपी निकालूंगा 108 की वैल्यू। डिपेंड करेगा ना कि क्या क्या पूछा गया है, आप सब निकाल सकते हो, कंसेप्ट एक ही है। सवाल 3 बन जाएंगे। अगला सवाल देखो जरा। The mark price of a watch is 720. A man bought the same for rupees fifty, 550.80 after getting 266 discount of 10%. What is the rate of second discount? तो बताना है कि सेकंड डिस्काउंट का रेट क्या रहेगा। तो भाई देखो 720 रुपए की वॉच थी, अगर मुझे 10% का डिस्काउंट मिला, मतलब अगर मुझे 72 का डिस्काउंट मिल गया यहाँ से, तो यहाँ पे कितना हो गया 8, 11 में से जाएगा 7, कितना बचेगा 4, और यहाँ पे आएगा आप लोग का 6। फिर मैंने बेचा कितने का, 550.80 का बेचा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 49.2 और 48। तो भाई अगर देखा जाए 648 था, मैंने बेचा 550.80 का, तो अगर मैं डिफरेंस निकालूं यहाँ पे तो 52 यहाँ हो गया और 50, 52, 50, 102 और 8 है ना भाई, डिफरेंस निकाल लेना यहाँ पे। भाई यहाँ पे देखो कितना है आप लोग का 49.2 यहाँ पे हो जाएगा, मतलब अगर आप डिफरेंस निकालेंगे इसका तो वही तो डिस्काउंट आ रहा है ना। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो कितना आएगा, 0.2 आ गया, 7 में से या मतलब यहाँ पे कितना रहेगा, 7 ही रहेगा, 14 में से जाएगा 5, कितना बचेगा, 9 बचेगा। ठीक है, तो ये डिस्काउंट हुआ किस पे, 648 पे मिला और इंटू यहाँ हो जाएगा 100, डेसिमल हटा, जीरो कटा, कैंसिल कैंसिल दोस्तों, ये जाएगा 1.5 टाइम्स आप लोगों का, तो यहाँ हो जाएगा 15%।
देखो क्वेश्चन का लेवल, अ, हैदर अब्बास मेरे भाई सुनो, क्वेश्चन का लेवल बिल्कुल डेफिनेटली नहीं, जरा देखो एक बार गलत हुआ क्या, ठीक है। अभी हम लोग फाउंडेशन कर रहे हैं। फाउंडेशन का मतलब होता है कि बिल्कुल बेसिक से चलना, और बेसिक करना बहुत जरूरी है हमारे लिए। अगर हम बेसिक नहीं करेंगे ना तो सब बेकार है। अगर हम बेसिक नहीं करेंगे तो हमारे लिए सब बेकार है। तो इसलिए मैं बेसिक पहले कर रहा हूं ताकि चीजें आपको क्लियर हों। ये सब फंडे क्लियर होंगे तभी तो बना पाओगे आगे चल के। अगर हम स्टार्टिंग में ही आप लोगों को बिल्कुल एक भारी भरकम सा सवाल दे देंगे तो फिर मतलब नहीं है कोई। ये कंसेप्ट बिल्डिंग सवाल है आपके। अगला सवाल, A tradesman marks his good at 20% above cost price and he allows his customer a discount of 8% on mark price. Find his profit percentage. A tradesman marks his good 20% above cost price. CP आपके 100 है, मार्कअप किया 120 पे। He allows his customer a discount of 8%. 8% का discount दिया मतलब 9.6 का discount दिया, तो कितने का बेचेंगे? 110.4 का बेचेंगे। तो 100 सीपी बेचा 110.4 का, तो प्रॉफिट यहाँ पे कितना हुआ? 10.4 का हुआ, अपॉन 100 इंटू 100, 10.4। ठीक है, सिंपल था, देखो बन गया। अगला सवाल देखो, A shopkeeper earns a profit of 10% after allowing a discount of 20% on mark price. What will be the cost price of the article whose mark price is 880? देखो मार्क प्राइस पता है मुझे 880 है, मैंने 10% का प्रॉफिट कमाया और मैंने 20% का discount दिया, तो बताना है कॉस्ट प्राइस कितनी रहेगी जिसकी एमआरपी 880 है। तो भाई एमआरपी अगर 880 है और मैंने यहाँ पे 20% का discount दिया तो फोर बाई फाइव का बेचूँगा, और प्रॉफिट कमाया है 10% का मतलब यही 11 होगा, तो मैं 10 की वैल्यू निकालूँगा। बिकॉज 10% का मतलब देखो ये क्या होता है वन बाई टेन, तो 10 पे एक प्रॉफिट मतलब 11। तो ये मैंने कल सब बताया हुआ है बहुत प्यार से कि 11 मेरी हो जाती है सेलिंग प्राइस, 10 हो जाएगी कॉस्ट प्राइस। बस काट दो, यहाँ पे कितनी बार, 8 बार, सिक्सटीन बार, तो यहाँ आएगा सिक्स फोर्टी। तो ये तभी आप बना पा रहे हैं ना, ये फुर्ती से तभी हो पा रहा है जब आपके कंसेप्ट क्लियर है कि भाई दस परसेंट का मतलब वन बाई टेन, दस पर एक डिस्काउंट ग्यारह का बेचा, ग्यारह की वैल्यू मुझे पता है तो मुझे दस की वैल्यू निकालनी है। तो ये सब मैंने बताया हुआ है कॉस्ट प्राइस में। तो मैं अगेन बोलूंगा, हमारी एक प्लेलिस्ट बनी, जितने भी लोग मुझे आज पहली बार देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम आज वीडियो में आए, तो एक प्लेलिस्ट बनी है। जब आप Adda247 के हमारे सेक्शन पे जाएंगे, है ना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना आप, जब Adda247 के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो सब्सक्राइब करने के बाद आपको मिलेगी complete banking course, complete bank आपको है, सब्सक्राइब करोगे तो आप प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाओगे, थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे तो आपको रेड कलर के थंबनेल में लिखेगा क्या, कंप्लीट बैंकिंग कोर्स। इसको जरूर देखो, कंप्लीट प्लेलिस्ट है, कंप्लीट है, है ना। तो इसको मैं बोलूंगा एक बार कि आप देखें, मैं पर्सनली बोलूंगा कि आप कंप्लीट प्लेलिस्ट को देखें एक बार, फ्री कंप्लीट कोर्स है। और इतना तो इसमें मैंने पढ़ाया है जान से कि मतलब इतना मैंने इसमें करा दिया है, इतना मैं कराने वाला हूं, मैं इवन बोलूंगा ये कि आपका जो फाउंडेशन है ना maths को लेके वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो जरूर देखना। अगला सवाल, अब इसको देखो, अपने आप में बहुत शानदार सवाल है, बनाइए इसको। Pankti sold an item for rupees इतना after giving 20% discount and made 18% profit. What would be her profit if no discount is given? अब देखो यहाँ पे ये सवाल देखना, इस सवाल में मैं इस दस हज़ार अस्सी का कोई इस्तेमाल नहीं करूंगा। ऐसे कितने लोग हैं जिन लोगों ने इसका इस्तेमाल किया, बताओ कमेंट बॉक्स में, सर मैंने किया, यस, और जिन्होंने नहीं किया वो कमेंट बॉक्स में लिखे नो। जल्दी बेटा, यहाँ पे कितने लोग ऐसे हैं, ठीक है, जिन्होंने इसका इस्तेमाल किया है वो टाइप करें यस, और जिन्होंने नहीं इस्तेमाल किया वो टाइप करें नो। देखें आखिर कितने लोगों ने इस्तेमाल किया। कोई मतलब नहीं है, मतलब मेरे अकॉर्डिंग तो अगर देखा जाए सवाल में इसको इस्तेमाल नहीं करना है। भाई सिंपल सी बात है, ये बताओ चाहे कोई भी शॉपकीपर डिस्काउंट दे के आपको सामान दे या वो कॉस्ट प्राइस पे प्रॉफिट अर्न करके सामान दे, वो सेलिंग प्राइस अपनी ऐसी रखेगा, वो दोनों केस में सेम सेलिंग प्राइस आएगी, चाहे वो आपको डिस्काउंट देने के बाद वो आपको बेचे या वो सीपी पे प्रॉफिट कमा के बेचे, selling price will remain same.
तो कहने का मतलब ये है दोस्त मेरे भाई सुनो मेरी बात को कि अगर 20% का डिस्काउंट दिया है मतलब 80% का बेचा होगा और इस पे बेचने पे उसे प्रॉफिट होता है 18% का, मतलब कितने का बेचा, 118 का। 100 से जितना एक्स्ट्रा उतना प्रॉफिट, 100 से जितना एक्स्ट्रा उतना प्रॉफिट। तो अगर कोई डिस्काउंट नहीं गिवन है, मतलब 100 का अगर मैं बेचूं तो एक सौ अट्ठारह अपॉन एट्टी इंटू हंड्रेड, तो कैंसिल कैंसिल फोर, अ, टू फाइव ज़ा, टू से कितनी बार, फोर बार, तो यहाँ कितना हो जाएगा आप लोग का 18 मतलब 90, तो यहाँ कितना हो जाएगा 590 हो जाएगा, डिवाइड बाई 4, सॉल्व करोगे तो हो जाएगा फोर वन ज़ा फोर, फिर यहाँ पे कितनी बार जाएगा आप लोग का 1 बार जाएगा, कहाँ गया, फोर वन ज़ा फोर हो गया, फिर यहाँ पे कितनी बार जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, ठीक है, सही है ना, सही तो है, बोलो क्लियर है हाँ या ना, कमेंट बॉक्स में बताना फटाफट से, ठीक है। तो यहाँ पे कितना जाएगा आपको 16, बचेगा कितना आप लोग का 3, 7.5, तो यहाँ पे जितना एक्स्ट्रा है उतना प्रॉफिट हो गया, मतलब 47.5 प्रॉफिट हो गया, ठीक है। कोई लोड नहीं है यार, मैं फिर से समझा रहा हूँ, समझो। जब मैंने 20% का डिस्काउंट दिया मतलब मैंने 80% का बेचा और वही मैं कमाऊंगा जब मैं 18% का प्रॉफिट कमा रहा हूँ, मतलब हो गया 118, 18 का प्रॉफिट। जब नो डिस्काउंट गिवन मतलब मैं 100 का बेचूंगा, एक सौ अठारह बाई एट्टी इंटू हंड्रेड, तो ये कितना आएगा 147.5 आया, जितना एक्स्ट्रा हो गया उतना प्रॉफिट हुआ, है ना। अगला सवाल, अब देखो the ratio of the cost price of the selling price of an article is 5 and 6, 500 मानो 600 मानो।
If 20% discount is given then mark price is what percent more than cost price. तो अगर मैं एमपी निकालूंगा, 20% discount दिया मतलब जो 600 होगा वो 80 के बराबर होगा, तो मैं 100 से मल्टीप्लाई करूंगा तो I will get the MRP, because 20% का मैंने discount दिया। तो कैंसिल और एक जीरो कैंसिल, तो 8 यहाँ पे कितनी बार जाएगा आप लोग का, 1000 है, 125 बार, तो 600 और 25 मतलब हो जाएगा 750, है ना भाई। 25 से मल्टीप्लाई करेंगे 6, ठीक है। तो बोला गया कि एमआरपी, क्या बोला गया, then MRP is what more percent in cost price. तो यहाँ पे कितना एक्स्ट्रा है, 250 है, अपॉन में आ जाएगा 500 इंटू 100, कैंसिल कैंसिल, 50%। देखो यार 20 तो हर हाल में आना ही नहीं है, बिकॉज 20% अगर आप करोगे तो 100 और वही सेलिंग प्राइस आ जाएगा, तो इसका आंसर ई आएगा कि 50%। गलती की है कुछ लोगों ने, कुछ लोगों ने यहाँ पे गलती की, तो प्लीज़ उस गलती को प्लीज़ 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 ज़रा देखिए कि ये गलती कर दोबारा अगर आप करोगे तो फिर यार मामला ख़राब हो जाएगा ना। तो इसका आंसर आया 50%, ठीक है, यस। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आपको क्लियर हुआ होगा, मतलब discount का थोड़ा बहुत बेसिक कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। इतना है discount मैंने बता दिया कि प्रीलिम्स लेवल के सवाल जो हैं discount के वो आराम से बनेंगे, मतलब अगर आप आईबीपीएस क्लर्क टारगेट कर रहे हैं तो आप आराम से बना लोगे, है ना। तो भाई 500 सीपी हो गई, सेलिंग प्राइस 600 हो गई, 600 का बेचा 20% discount पे, तो 600 जो है वो 80 के बराबर होगी, तो 100 से मल्टीप्लाई करूंगा 750 आएगा एमआरपी, सीपी 500 750 एमआरपी, तो बस निकाला, discount दिया, बात खत्म, सॉल्व किया। तो आंसर यहाँ पे क्या आ गया, ई आ गया, नन ऑफ दीज, ठीक है। चलो तो दोस्तों बता दें ये बैच हमारा आज से शुरू हुआ है, आज है 12 अक्टूबर और ये बैच हमारा 19 अक्टूबर से शुरू हो जाएगा, ठीक है। S B I, sorry, I B P S clerk pre plus mains, I B P S clerk pre plus mains ये शुरू होगा दोस्तों कब से, 19 अक्टूबर से। तो इसको मैं बोलूंगा कि जरूर ज्वाइन करें, आपको कोड लगा के वाई वन सेवन सिक्स, इस कोड को लगा के आप जरूर ज्वाइन कर सकते हो। मैं तो बोलूंगा डेफिनेटली यार गो फॉर दिस बैच, है ना। आई विल से कि मतलब क्यों नहीं जाना है, मैं कह रहा हूं अगर कुछ बेहतर हो सकता है इस बैच से, आपका सिलेक्शन के चांसेस बढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जीए आपको पढ़नी ही पड़ेगी, ठीक है, आपको रीजनिंग पढ़नी पड़ेगी, इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी, maths पढ़नी पड़ेगी और जीए पढ़नी पड़ेगी। तो जब आपको इंडिया की बेस्ट टीम आपको यहाँ पे मिल रही है तो why don't go with this.
ठीक है। और इसमें हम लोग केवल क्लर्क लेवल नहीं पढ़ाएंगे, इसमें क्लर्क से एक लेवल ऊपर पढ़ेंगे ताकि हम लोग हर एग्जाम को टैकल कर सकें, ठीक है। हम लोग हर एग्जाम को टैकल कर सकें वो लेवल पढ़ेंगे। बाकी ये बैच हमारा आज से स्टार्ट हुआ है, तो कोड है वाई वन सेवन सिक्स, इसी कोड के जरिए आपको मैक्सिमम DISCOUNT मिल जाएगा। Do enrol in IBPS clerk complete prelims और मेंस का बैच है, तो मौका हाथ से जाने मत दो, मैं तो बोलूंगा जान लगा दो, क्योंकि हम लोग की टीम लगी हुई है आप लोग के लिए। कंटेंट बन चुका है, सब कुछ बिल्कुल तैयार हो चुका है, आप लोग बिल्कुल तैयार रहिएगा 19 अक्टूबर को। और ये आज एक सेशन आज एक हमारा हो चुका है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखना, ध्यान रखना। और बाकी टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, बुक्स वगैरह भी अवेलेबल है। Y one seven six S code का इस्तेमाल करके आप बुक्स वगैरह परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो सेशन में इतना रखता हूँ, अपना ख्याल रखना। और जितने भी लोग यहाँ पे नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों से बोलिए कि भाई Adda247 को सब्सक्राइब करें, बिकॉज यहाँ पे बेस्ट टीम है और डेडिकेटेड टीम है जिसके लेक्चर्स आपको लगातार डेली बेसिस पे देखने को मिलते हैं। So you are having best team and dedicated team on YouTube for banking exam. Subscribe करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिएगा और अपना ध्यान रखिएगा, ठीक है। Love you all, bye, enjoy, take care and thank you so much, thank you so much.